दरअसल आज सुबह मैंने बिहार में BJP अध्यक्ष नित्यानंद राय का एक बयान पढ़ा। और न सिर्फ नित्यानंद राय, बल्कि कुछ कल ही मैंने हरियाणा में BJP नेता सूरजपाल अमू का वो बयान पढ़ा। और ये बयान पढ़ने के बाद मेरे जहन में कई सवाल पैदा हो रहे हैं। इस चीज को मैंने ब्लॉग की शक्ल दी, एक लिखित ब्लॉग की, और वही चीज मैं आपके सामने पढ़ने जा रहा हूं। मगर उससे पहले कल्पना कीजिए, चूंकि ये लंच टाइम है, आप लोगों में से कई लोग खाने, खाना खा रहे होंगे। कल्पना कीजिए कि आप अपनी बहुत कोई पसंदीदा चीज खा रहे हो और अचानक जब आप कोई बहुत पसंदीदा चीज खा रहे हो और कोई और शख्स आपके सामने किसी बहुत गंदी चीज का जिक्र कर दे। अब वो गंदी चीज क्या है मैं नहीं बताऊंगा आपको, तो आपको कैसा महसूस होगा? तो ये ब्लॉग है मेरा जो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। ये डराने वाले इतना डरते क्यों हैं? और उससे भी बड़ी बात, जिनके नाम पर यह डर फैलाया जा रहा है वो खामोश क्यों? बिहार में BJP अध्यक्ष नित्यानंद राय ने कहा कि जो भी हाथ या उंगली प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI के खिलाफ उठेगी उसे काट दिया जाएगा। सुन रहे हैं आप? जो भी हाथ या उंगली प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI की तरफ उठेगी उसे काट दिया जाएगा। सवाल यह नहीं कि राय साहब ने क्या कहा, इससे भी बुरा और इससे भी बदतर और भी नेता कह चुके हैं। आपको याद होगा गिरिराज सिंह जो अब केंद्र सरकार में मंत्री हैं, उन्होंने क्या कहा था कि जो भी प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI का विरोध करेगा उसे पाकिस्तान भेज दिया जाएगा। और ये मान्यवर जो हैं अब कहां हैं? केंद्र सरकार में मंत्री हैं। मगर नित्यानंद राय की खतरनाक बात मुझे वो लगती है जो उन्होंने बाद में कही। उन्होंने क्या कहा कि जो भी प्रधानमंत्री का विरोध करेगा उसके हाथ काट दिए जाएंगे। मगर उसके बाद वो क्या कहते हैं इस पर गौर कीजिएगा। नित्यानंद राय कहते हैं कि जिनकी मां खाना परोसती थी, MODI को खाना खिलाने बैठती थी, आज उस थाली के सामने मां को बेटा दिखाई नहीं देता। ऐसे हालात से उठकर एक गरीब का बेटा प्रधानमंत्री बना है। एक ऐसे व्यक्ति का सम्मान होना चाहिए। आप मुझे बात बताइए, एक ही संबोधन में नित्यानंद राय हाथ काटने की बात कर रहे हैं उन लोगों की जो प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI के आलोचक हैं या उनके सामने उंगली उठा रहे हैं, और उसी संबोधन में उनकी मां की भी बात कर रहे हैं।
कौन सी माँ इस बात को लेकर खुश होगी कि उसके बेटे के नाम पर लोगों के हाथ काट दिए जाएँ? देखिए, आप किसी से भी नफरत करें, आप किसी से भी नफरत करें, आपको कोई पसंद ना हो, मगर क्या आपकी माँ यह पसंद करेगी कि उसके बेटे के नाम पर लोग दूसरों के हाथ पाँव गले काटते फिरें? NITYANAND राय कोई छुटभैया नेता नहीं है, ये BJP के अध्यक्ष हैं बिहार में। वो एक ही पंक्ति में ममता की भी बात कर रहे हैं, प्रधानमंत्री की माँ और उनके बीच का जो रिश्ता है उस ममता की भी बात कर रहे हैं, और उसी पंक्ति में, उसी सांस में वो इस बात का भी जिक्र कर रहे हैं कि जो उंगली उठाएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI के खिलाफ उसकी उंगली काट दी जाएगी। दोस्तों, सच बताऊँ, जब भी मैं MODI जी को उनकी माँ के साथ देखता हूँ ना, मेरा दिल पसीज जाता है, क्योंकि मेरी माँ के प्रति मेरी एक बहुत बड़ी वीकनेस है। और यकीन मानिए, जब MODI जी को मैं उनकी माँ के साथ देखता हूँ ना, तो मैं क्या बताऊँ, शब्द नहीं रहते मेरे पास। जब मैं उस माँ को देखता हूँ जो नब्बे साल के ऊपर है, मगर उसका बेटा देश का प्रधानमंत्री है, और जब वो प्रधानमंत्री अपनी माँ के साथ कैमरा के सामने आकर उससे बात करता है, बहुत भावुक मौका होता है वो, मगर मगर उसी ममता के नाम पर लोग हाथ पाँव काटने की बात कर रहे हैं। तो गौर किया आपने, हिंसा के साथ साथ राय साहब ने ममता का भी जिक्र कर डाला। कौन सी माँ इस बात को लेकर खुश होगी कि उसके बेटे के नाम पर लोगों के हाथ पाँव काट दिए जाएँ? बताइए। NITYANAND जी को जरा भी शर्म नहीं आई ये कहने से पहले। उन्होंने प्रधानमंत्री की तौहीन तो की ही है, बल्कि पूरे ममता को कटघरे में लाकर खड़ा कर दिया है। ममता और हिंसा एक साथ, ये कैसी वीभत्स, कैसी अश्लील सोच है। आप देख रहे हैं ये लोग क्या कर रहे हैं। ये हम, ये हमें अंदर से खत्म कर रहे हैं, हमारी इंसानियत को खत्म कर रहे हैं। दुनिया के सबसे मासूम, सबसे पवित्र जज्बे को इन्होंने हिंसा के साथ लाकर खड़ा कर दिया है। इसके मायने समझ रहे हैं आप? दुनिया के सबसे मासूम, सबसे पवित्र जज्बे को इन्होंने हिंसा के साथ लाकर खड़ा कर दिया है। और बात सिर्फ NITYANAND राय की नहीं है जो BJP के अध्यक्ष हैं बिहार में। क्या कहा था BJP के हरियाणा के नेता सूरजपाल अमू ने? दीपिका पादुकोण का सर काट दिया जाएगा। और यह बात महाशय ने एक और पवित्र नारी पद्मावती के पक्ष में कही। देख रहे हैं आप, एक महिला के सम्मान में दूसरी महिला की इज्जत तार तार कर दो, उसे मारने की धमकी दे दो। यह बिल्कुल वैसे ही है जैसे प्रधानमंत्री की माता की बात करना और उस ममता की आड़ में लोगों के हाथ काट देने की धमकी दे डालना। यह कैसी वाहियात सोच है।
और क्या लोगों की संवेदनाओं को इस तरह से खत्म कर दिया जाएगा? क्या ममता और नारी सम्मान जैसे जज्बों को तार तार कर दिया जाएगा? और ये कैसे संस्कारी लोग हैं भाई? ये कैसे संस्कारी लोग हैं जो नारी को देवी का दर्जा देने की बात करते हैं? और आप कम से कम आप प्रधानमंत्री की माँ को तो आप बख्श दीजिए साहब। आपके अंदर इतनी नफरत भर गई है कि आपको यह अंदाजा नहीं हो रहा कि आप क्या बातें कर रहे हैं। आपको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं हो रहा कि आपको क्या बात करना है। डर को ममता की चादर क्यों पहनाई जा रही है? क्यों पहनाई जा रही है? ताकि डर हमारी जिंदगी का अभिन्न अंग हो जाए और हम अपने हुक्मरानों के डर में जीते रहें, हम अपनी सरकार के डर में जीते रहें। इतने पवित्र जज्बे को क्यों हिंसा के साथ जोड़ा गया और बार बार क्यों जोड़ा जा रहा है? ढेरों मिसालें आपके सामने। शिवराज सिंह चौहान पद्मावती को राष्ट्रमाता का दर्जा बनाने की सोचते हैं। इनको इतने सालों से याद नहीं आया पद्मावती को राष्ट्रमाता का दर्जा देना चाहिए। दरअसल ये राष्ट्र मामू बनना चाहते हैं शिवराज जी। आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश में शिवराज जी को मामू का नाम दिया जाता है और अब ये जनता को मामू बना रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, ये डराने वाले इतना डरते क्यों हैं? और उससे भी बड़ी बात, जिनके नाम पर यह डर फैलाया जा रहा है वो खामोश क्यों? आखिर क्यों दीपिका पर इस अश्लील हमले पर स्मृति ईरानी, जो कि देश की सूचना प्रसारण मंत्री हैं, वो खामोश हैं? यह बात कल मैं अपने लिखित ब्लॉग में कह चुका हूँ, मगर गौर कीजिएगा क्या हो रहा है हर तरफ। MODI जी के नाम पर हिंसा की धमकी और उसमें भी उनकी माँ का जिक्र करना, पद्मावती की अस्मिता की रक्षा के नाम पर एक और महिला की इज्जत को तार तार कर देना, क्या यह इस देश का नया सामान्य, नया नॉर्मल है? मैं बस आपसे सवाल पूछ रहा हूँ। जहाँ हिंसा के खौफ को बर्दाश्त किया जा रहा है, उसे मुख्य धारा में जगह दी जा रही है, और यह सब इतनी जल्दी हो रहा है ना कि किसी को हैरत भी नहीं हो रही है, किसी को हैरत भी नहीं हो रही है कि ये तमाम चीजें इतनी जल्दी हो रही हैं। इस देश की जनता और इस देश की जनता दरअसल इस सोच की बंधक हो गई है कि हमें कोई तकलीफ नहीं हो रही है। हिंसा और ममता को एक ही सोच का हिस्सा बना दो, देश की जनता उस सोच की बंधक बन जाए और हमें कोई तकलीफ नहीं हो रही है। मजा आ रहा है ना? क्यों मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? और सबसे दुखद बात यह है, सबसे दुखद बात यह है दोस्तों कि कुछ पत्रकार इस सोच को अपनी लेखनी, कुछ पत्रकार अपनी इस सोच को, यानी कि एक पवित्र भावना और हिंसा को एक सोच का हिस्सा बनाना, उसे अपनी लेखनी, टेलीविजन पर अपनी बहसों का हिस्सा बना रहे हैं।
इसे मुख्य धारा का हिस्सा बनाया जा रहा है। क्या मायने इसके आप जानते हैं? दोस्तों, और सबसे अच्छी बात यह है कि इस पर जनता बार बार अपनी मोहर लगा रही है, क्योंकि जब अध्यक्ष महोदय अमित शाह से पूछा जाता है कि साहब अच्छे दिन कहां हैं, जॉब्स कहां हैं, तो वो क्या जवाब देते हैं कि साहब देखिए हम तो हर जगह चुनाव जीत रहे हैं, तो यही तो अच्छे दिन है। <laughs> आप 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 देख रहे हैं क्या हो रहा है। चुनाव जीतना और अच्छे दिन में जमीन आसमान का फर्क है, आप जानते हैं। नौकरियां, सुरक्षा, आप एक कृत्रिम, एक बहुत ही आर्टिफिशियल किस्म की असुरक्षा लोगों में पैदा कर दें कि हिंदू खतरे में है और वो हिंदू खतरे में आकर आपको वोट दे दे, तो आपने कह दिया साहब अच्छे दिन आ गए। और अगर बात मैं अमित शाह की भी करूं तो एक बहुत ही शॉकिंग खबर आई है और इसका भी ताल्लुक डर से है। कैरावान की अगर आपने रिपोर्ट पढ़ी है, मैंने इसका जिक्र जो है अपने FACEBOOK पेज पर भी किया है, ट्विटर पेज पर भी किया है कि किस तरह से एक जज जो सोहराबुद्दीन हत्याकांड की जांच कर रहे थे, वो जज यानी कि बृजगोपाल हरिकृष्ण लोया की संदिग्ध हालात में मौत हो जाती है। संदिग्ध हालात में मौत हो जाती है। बहुत लंबा चौड़ा इसका जिक्र है। अड़तीस वर्षीय जज बृजगोपाल की संदिग्ध हालात में मौत हो जाती है और उनकी मौत के बाद जज बदल जाता है और वो जज जो है वो बरी कर देता है BJP अध्यक्ष अमित शाह को। इसमें क्या यह सामान्य माना जाएगा? क्या इस जज की मौत को सामान्य माना जाएगा? क्या इसकी जांच नहीं होनी चाहिए? हो सकता है बिल्कुल सामान्य हो, हो सकता है बिल्कुल सामान्य हो, मगर क्या आपको नहीं लगता कि इस मुद्दे की कम से कम जांच होनी चाहिए? क्या आपको नहीं लगता कि इस मुद्दे को कम से कम उठाया जाना चाहिए? मगर हकीकत यह है कि हम लोगों की कुछ मुद्दों को लेकर हमने आंखें कान सब बंद कर दिए हैं, मगर कम से कम यह मजाक मत कीजिए, यह मजाक बिल्कुल मत कीजिए कि ममता और हिंसा, इस दोनों को आप एक सोच का हिस्सा बना दें जो सत्ताधारी पार्टी के कुछ नेता बार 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 और लगातार बना रहे हैं। यह वाकई चिंताजनक बात है, यह वाकई बहुत दुखद है और कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं हम लोग इसे जो है अपनी सोच का हिस्सा लगातार बना रहे हैं।